Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope अच्छे होंगे। और आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं, देखो दोस्तों, आपको ये पता होगा कि बी जो हमारा D.L.Ed होता है, जिसे बीटीसी बोला जाता है, बीटीसी सिंपल तरीके से, तो उसका जो हमने पार्ट टू हमने पूरा क्लियर करा दिया। पार्ट थ्री आज के इस वीडियो में देखेंगे और सामाजिक अध्ययन शिक्षण जो आपका पेपर होगा नाम हो जाएगा, जो D.L.Ed की बात करने वाले हैं, D.L.Ed, ठीक है, जिसे बीटीसी बोला जाता है और बीटीसी 2015 में वही बोला जाता है। और ये फ़र्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट जो भी हैं, फिफ्थ पेपर आप देख रहे हैं, फिफ्थ पेपर का नाम हो जाता है सामाजिक अध्ययन शिक्षण, ठीक है, पेपर का नाम देख लो एक बार। और इसमें MCQ question, very short question और शॉर्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जिसमें आपको MCQ क्वेश्चन की मैं वीडियो मतलब कि चार पार्ट में मैंने डिवाइड किया, ये चौथीसरा पार्ट है और उसके बाद में एक पार्ट और बनेगा, फिर वीडियो खत्म हो जाएगी, ठीक है। और MCQ क्वेश्चन वहां से बाहर कुछ नहीं जाएगा और बाकी वेरी शॉर्ट क्वेश्चन और शॉर्ट क्वेश्चनों की वीडियो हम बाद में प्रोवाइड करा देंगे। आप हमारे नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं, नोट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, जाके डाउनलोड कर लीजिए। कोई इशू आ रहा है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, ठीक है। सारे first second second semester first semester सारे हमने नोट्स आपको प्रोवाइड कर रखे हैं अपने वेबसाइट पर, आप वहां जाकर डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। और आपने अभी तक channel B Ed by Paper Hacker को सब्सक्राइब नहीं किया है, बीटीसी, उसमें ही वीडियो आपको प्रोवाइड कराते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you for watching video. अब मैं यहां आपसे स्टार्टिंग करता हूं बेटा। तो देखो एक सौवा क्वेश्चन मैंने आपको क्लियर करा दिया था, अब एक सौ एकवां क्वेश्चन को देखते हैं। यहां बोला गया है गांवों में सार्वजनिक जो सुविधाओं का प्रबंध करने की व्यवस्था होती है, तो वो कौन सी होती है? ये बीटीसी 2015 में क्वेश्चन पूछा गया था, आप देख रहे हैं वो होती है बेटा विकास खंड शासन द्वारा। सबसे ज्यादा जो गांव में सुविधाएं दी जाती हैं वो विकास खंड शासन द्वारा दी, शासन बोलेंगे, प्रशासन द्वारा दी जाती हैं, ठीक है। तो बस जस्ट उसके बाद में अब हम बात करने वाले हैं, <clears throat> देखिए क्वेश्चन क्या हो जाएगा, option number C is right होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, आप देख सकते हैं, और ये है हमारा, देखिए ये दूसरा क्वेश्चन की बात करेंगे, दूसरा एक सौ दूसरा क्वेश्चन है, ये बोला गया है कि भारत में भारत में किस प्रकार की दलीय व्यवस्था है, तो किस प्रकार की दलीय व्यवस्था है आपसे पूछे गए, तो आप कहेंगे ऑप्शन नंबर बहुदलीय व्यवस्था है। ऑप्शन नंबर रहने वाला है सी बिल्कुल राइट होगा। यहां बोला गया है पृथ्वी का उपग्रह है, पृथ्वी का उपग्रह बेटा जो होता है वो चंद्रमा है उपग्रह, ऑप्शन नंबर ए को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है कि सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है, तो सबसे बड़ा जो ग्रह होता है वो बृहस्पति ग्रह होता है, सबसे छोटा बुध ग्रह होता है, इस बात को याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन एक सौ पांचवा, हड़प्पा सभ्यता में रहने वाले थे, तो क्या सभ्यता के रहने वाले कौन थे, तो देखिए हड़प्पा सभ्यता के रहने वाले कौन थे, ग्रामवासी थे या फिर शहरी थे, जनसंख्या, तो आपको शहरी लोग थे, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी की ओर बात करेंगे। यहां बोला गया है कि सिंधु सभ्यता के घर <clears throat> किससे बनाए जाते थे, सिंधु सभ्यता के लोग थे वो अपने घर किस प्रकार से बनाते थे, किससे बनाते थे, तो आप कहोगे ईंटों से बनाते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है मोहनजोदड़ो के सबसे बड़ी इमारत है, सबसे बड़ी जो इमारत है देखो 2015 में पूछा गया था, ये सेकंड शिफ्ट में आप देख रहे हैं बीटीसी में, और ये सबसे बड़ी जो इमारत थी वो थी स्नानघर। ऑप्शन नंबर बी को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है चंद्रमा ग्रहण की घटना होती है, तो चंद्रमा ग्रहण की घटना कब होती है, आप जानते हैं पूर्णिमा के द्वारा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है ग्रह <clears throat> सूर्य ग्रह की घटना होती है, सूर्य घटना ग्रह की जो घटना होती है वो होती है अमावस्या। अमावस्या की रात जो होती है वो सूर्य ग्रहण पड़ता है, जिस दिन अमावस्या होती है अमावस्या की रात सूर्य ग्रहण पड़ता है, ठीक है। चंद्रमा ग्रहण पूर्णिमा, जिस दिन पूर्णिमा होती है उस दिन चंद्र ग्रहण पड़ता है, इस बात को याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है कि पृथ्वी के सबसे दूर ग्रह कौन सा होता है? तो पृथ्वी से सबसे दूर ग्रह वरुण ग्रह है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है पृथ्वी के सबसे निकट ग्रह कौन सा है? तो वो है शुक्र ग्रह। यहां बोला गया है नेक्स्ट क्वेश्चन देखो 2017-15 में क्वेश्चन, 2015-15 में पूछा गया है, हड़प्पा नामक स्थल किस कह सकते हैं प्रा, जो प्रांत से संबंधित है? तो आपको सभी को पता है 112 का जो राइट आने वाला है वो रहेगा बेटा ऑप्शन नंबर सी, पंजाब से। हड़प्पा नामक जो स्थल है प्रांत के संबंधित है वो पंजाब से संबंधित है। यहाँ गया मोहनजोदड़ो से प्राप्त जो नर्तकी की मूर्ति किस किस धातु से बनी थी? तो वो थी बेटा ऑप्शन नंबर कांसे की बनी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है मेसो मेसोपोटामिया किस देश से संबंधित है? तो आप कहेंगे ईरान से संबंधित है। कह रहा है पिता शब्द हिंदी है जब, और इसका फारसी शब्द क्या होगा? पिता शब्द हिंदी है तो इसका फारसी शब्द क्या होगा? तो फारसी शब्द होता है बेटा पिता के लिए फारसी भाषा में पाटर बोलते हैं, पाटर, याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है वैदिक काल में एक ही वंश के सभी लोगों को कहते हैं, एक ही वंश के सभी लोगों को क्या कहते हैं? तो वो कहा जाता है बेटा वंशज कहा जाता है। एक ही जो लोग होते हैं उसे वंशज कहा जाता है। यह बोला गया है ग्रह को अंग्रेजी में क्या कहते हैं? ग्रह को अंग्रेजी में क्या कहते हैं आपको ये बताना है। ग्रह को अंग्रेजी में क्या कहते हैं आपको ये बताना है। तो जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है प्लांट बिल्कुल राइट होगा, ऑप्शन नंबर बी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया महात्मा बुद्ध के गृह त्याग को बौद्ध ग्रंथों ने, बौद्ध ग्रंथों में क्या कहा जाता है? आपको याद रखना यहां बोला गया है कि महात्मा बुद्ध के जो गृह त्याग किया था उस समय, ठीक है, जो गृह त्याग किया गया था तो उसमें बोला गया है बौद्ध ग्रंथों को क्या कहा जाता है। तो आपको सभी को पता होगा, जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है ए, देखो उसे कहा जाता है महाभिनिष्करण कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है एक ऑप्शन बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां देखो 2016 में एक क्वेश्चन पूछा गया, लगातार जो क्वेश्चन इंपोर्टेंट है वही क्वेश्चन मैं आपको क्लियर करा रहा हूं। यहां बोला गया है स्नानवाद किस धर्म के दर्शक को दर्श का मूल आधार था? तो आप कहेंगे जैन धर्म का। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है श्वेतांबर और दिगा, जो दिगंबर नामक संप्रदाय संप्रदाय किस धर्म से संबंधित थे? तो श्वेतांबर और दिगंबर जो थे वो बेटा जैन धर्म से संबंधित थे। ऑप्शन नंबर ए को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया निम्न से कौन जो कौन सा बोला गया है कि साहित्य धर्मेंद्र साहित्य है, तो <clears throat> आपको सभी को पता होगा वो उसे कहते हैं राजतरंगणी, जिस वो है वो आपका साहित्य धर्मेंद्र साहित्य बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है इतिहास घटना या फिर विचार विचारों की उत्पत्ति का जो सुवर्ण वितरण है वह है, वह घटना, वह कथन किसका है? तो जिसने भी दिया ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट रहेगा, वो होगा रेप्शन का। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है पूरा पूरा पाषाण काल की महत्वपूर्ण उपलब्धियां थी, वो क्या थी? 2018 में आप देख सकते हैं D.L.Ed परीक्षा में पूछा गया है। ऑप्शन नंबर बी की ओर जाएंगे, वो है बेटा आग की खोज की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है पहिए की आविष्कार कब हुआ था? नवपाषाण काल में हुआ था, सभी को पता होगा ये तो। अब देखो D.L.Ed और बीटीसी परीक्षा 2000 में पूछा गया है, ये आप देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है, मोस्ट इंपोर्टेंट है, ये है महा <clears throat> महापाषाण से तात्पर्य किससे होता है? तो ऑप्शन आप जानते हैं पर्वत जो श्रृंखला है उससे संबंधित होता है। यहां बोला गया है साम का अर्थ क्या होता है? देखो साम वेद जो होते हैं ना, साम का अर्थ क्या होता है? गाम से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है गान, साम का अर्थ गान से होता है। यहाँ पे वेदांग कितने हैं? वेदांग की बात की जाए, वेदांग बेटा छह वेदांग है। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है <clears throat> जिसने भी दिया है ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट बोल एक सौ देखो अट्ठाईसवां क्वेश्चन बोला है गैर समानता जो क्या बोला जाए विवाद क्या है, जो गैर समान विवाद की बात की जाए आप देख सकते हैं बी ऑप्शन राइट है, जिसे बोलते हैं गर्दभ विवाह। ठीक है, ये गैर मान्यता विवाह विवाह कहलाता है, विवाह कहलाता है, शादी कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है कि <clears throat> उत्तर वैदिककालीन संदेशवाहक कहलाता है, वो कहलाता है बेटा दूत। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है बुद्ध के समकालीन सम्राट माना जाता है, वो अशोक को माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है राजुक थे, राजुक कौन थे बेटा? राजुक जो थे वो थे बेटा मौर्य शासन में न्यायाधीश। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है सांचू की स्तूप स्थित है, तो बेटा वो उत्तर मध्य प्रदेश में स्थित है। ऑप्शन नंबर सी को लॉक करेंगे, सांचू का स्तूप बेटा मध्य प्रदेश में स्थित है। इंडिका पुस्तक के लेखक कौन है? इंडिका पुस्तक के लेखक कौन है? ठीक है, उसके बाद में देखो हम नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। यहाँ नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। तो इंडिका पुस्तक के लेखक कौन है, हमसे ये पूछा गया है। इंडिका पुस्तक के जो लेखक थे बेटा वो थे मैक्सनीज, मैंने आपको बताया था बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है, मैक्सनीज थे जो इंडिका पुस्तक लिखी गई। यहाँ बात की जाए शक जो शक संबंध अठहत्तर ईस्वी जो चलाया गया वो किसके द्वारा चलाया गया था? वो आप चलाया गया था ऑप्शन नंबर एक कनिष्ठ द्वारा चलाया गया था, कनिष्ठ से बोला जाता है। और नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है पंचवर्षीय योजना को अंतिम रूप देता है, तो पंचवर्षीय योजना को अंतिम रूप किसने दिया था? प्रधानमंत्री द्वारा दिया गया था। ठीक है, तो बारहवीं पंचवर्षीय योजना के बाद में नीति आयोग को घोषित कर दिया गया था, आपको पता है 2014 के बाद में। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है ऑपरेशन फंड कार्य जो कार्यक्रम संबंधित था वो किससे संबंधित था? वो था दुग्ध उत्पादन वृद्धि से संबंधित था। ऑप्शन नंबर डी को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है गद और पद दोनों के रचित भेद कौन से हैं? तो आपको पता है जो है यू कह सकते हैं यूजर यूजर भेद जिसे बोला जाता है वो है गद्य और पद दोनों में रचित है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, इसको देखिए, मनरेगा योजना भारत सरकार द्वारा शुरू की गई थी। आपको बताया मनरेगा जो योजना थी वो भारत सरकार द्वारा शुरू की गई थी, वो कब आप कहोगे 2006 में स्टार्ट की गई थी। यहाँ कह रहा है नगर निगम का सर्वोच्च जो निर्वाचित अधिकारी कहलाता है वो क्या कहलाता है? तो आपको पता होगा वो कहलाता है मेयर।
नगर निगम का, नगर निगम का। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है एक सौ है जिले में परिवार, देखो एक सौ चालीसवां क्वेश्चन बोल रहा है कि जिले में परिवार कल्याण के कार्य कौन कर आ, कौन करवाता है? तो आपको पता है वो करवाता है बेटा मुख्य चिकित्सक अधिकारी। जिसने भी ऑप्शन नंबर डी को लॉक किया बिल्कुल राइट है। यहां बोला गया है लीप वर्ष में फरवरी कितने दिन की होती है? तो बेटा उनतीस दिन की होती है और साधारण वर्ष में होती है अट्ठाईस दिन की। नेक्स्ट क्वेश्चन बोले बात की जाए लीप यहां बोला गया है देखो एक सौ तीन सौ छियासठ दिन होते हैं लीप वर्ष में और साधारण वर्ष में होते हैं तीन सौ पैंसठ दिन, ठीक है। एक जो लीप पर एक दिन बढ़ जाता है वो बढ़ जाता है बेटा फरवरी का लीप ईयर का उनतीसवां दिन। यहां बोला गया है हर चार साल बाद लीप वर्ष आती है। लीप वर्ष कितने वर्ष बाद आती है? तो बेटा चार वर्ष बाद आती है। देखो यहां वही क्वेश्चन पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है कन, यहां बोला गया है कन्फ्यूशियस का जन्म कब हुआ था? तो आप कहेंगे चीन में हुआ था। कहां हुआ था? चीन में। चीन का जो कह सकते हैं प्रसिद्ध दार्शनिक था वो उसका नाम क्या था? तो आप कहेंगे ए और बी दोनों राइट रहेंगे, ऑप्शन ए और बी दोनों राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करने वाले जो खगोलीय पिंड कहलाते हैं, खगोलीय पिंड बेटा ग्रह कहलाते हैं जो सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करते हैं, जैसे कि पृथ्वी एक ग्रह है। नेक्स्ट क्वेश्चन है वायुमंडल के किस स्तर में सर्वाधिक मौसमी घटना घटित होती है? तो वायुमंडल के सबसे अधिक जो घटित होती है वो होता है क्षोभ मंडल में। क्षोभ मंडल में ही सबसे ज्यादा घटनाएं घटित होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है वैदिक जो कह सकते हैं वैदिक ग्राम का मुखिया कहलाता है। वैदिक ग्राम का मुखिया कौन कहलाता है? तो वो कहलाता है बेटा ग्रामणी। ग्रामणी क्या होते हैं? वैदिक कह सकते हैं ग्रामणी कहलाते हैं वैदिक काल के मुखिया। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया अड़तालीसवां क्वेश्चन देखिए एक सौ कह रहा है किस हड़प्पा स्थल में स्थल से कांस्य तुर्की की मूर्ति प्राप्त हुई है? तो जिसने भी दिया है ऑप्शन नंबर सी मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुई है। एक सौ उनचास में बोल रहा गया है ग्लोब पर दो स्थानों के बीच न्यूनतम दूरी कितनी होती है? तो आपको पता है वो होती है जिसे कहते हैं अंतरराष्ट्रीय स्थिति रेखा पर। एक सौ पचास में क्वेश्चन बोला गया सिंधु घाटी की निवासियों का मुख्य भोजन क्या था? तो वो था बेटा उपरोक्त सभी, चावल भी खाते थे, गेहूं, जौ। अब मैं एक सौ इक्यावन से मैं इसके पार्ट नंबर फोर में आपको दूंगा, ये पार्ट नंबर तीन था, पार्ट नंबर फोर को देखेंगे, ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में। आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। ये MCQ क्वेश्चन जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है वही करा रहा हूं और पार्ट फोर में सारी खत्म कर दूंगा, कोई इशू नहीं। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना। Thank you for watching this video, bye bye.